हेलो फ्रेंड्स, मैं Pankaj, welcome to crazy GK trick. तो फ्रेंड्स देखिए, Indian Geography की सीरीज को आगे बढ़ाते हुए आज के इस वीडियो में हम भारत की नदियों को डिस्कस करने वाले हैं। इसके पहले देखिए, हमने भारत के सभी डैम को डिस्कस किया था। I hope आपने वो सेशन को बहुत ही इंजॉय किया होगा और आपको सभी क्वेश्चन बहुत ही इजीली वहां पर समझ में आ गए होंगे। तो चलिए अब हम भारत की नदियों को डिटेल में समझ लेते हैं। एमसीक्यूज के माध्यम से इन्हें हम डिटेल में यहाँ पर डिस्कस करेंगे। देखिए, अगर आप इस टॉपिक की पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो Crazy GkTrick की एप्लीकेशन पर जाकर इसकी पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए अब हम क्वेश्चंस की तरफ चलते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन देखिए, कावेरी नदी जल विवाद मुख्यतः किन दो राज्यों के मध्य में है? देखिए, कावेरी नदी के पानी को लेकर कावेरी जल विवाद जो है वो दो राज्यों के मध्य देखने को मिलता है, कर्नाटक और तमिलनाडु। कावेरी नदी जैसा कि आप यहाँ पर मैप में देख सकते हैं, दक्षिण में कर्नाटक में ब्रह्मगिरी की पहाड़ियों से निकलती है और पूर्व दिशा की ओर बहती है और पूर्व की ओर बहते हुए कर्नाटक के बाद तमिलनाडु राज्य में इंटर होती है और तमिलनाडु के बाद अरब सागर या बंगाल की खाड़ी में जाकर गिरती है। तो इस तरह देखिए, पूर्व की ओर बहने वाली कावेरी नदी क्योंकि कर्नाटक और तमिलनाडु राज्य में बहती है तो इसीलिए इसके पानी को लेकर विवाद भी इन दो राज्यों के मध्य में ही देखने को मिलता है। हमें देखिए, हर दो तीन साल में कावेरी नदी के पानी को लेकर इन दो राज्यों के मध्य में विवाद की स्थिति देखने को मिलती है। कौन से दो राज्य हैं? कर्नाटक और तमिलनाडु। हिमालय पार की नदियां हैं। तो देखिए, यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया है फ्रेंड्स कि ऐसी कौन सी नदियां हैं जो कि हिमालय के उत्तर से नॉर्मली तिब्बत या चीन के क्षेत्र से निकलती है। तो ऐसी नदियां देखिए ब्रह्मपुत्र, सिंधु और सतलज है। इन तीनों ही नदियों का उद्गम तिब्बत क्षेत्र से होता है। तो आंसर बी यहाँ पर सही हो जाएगा, ब्रह्मपुत्र, सिंधु और सतलज हिमालय पारी नदियां हैं। नेक्स्ट देखिए, गंगा नदी को बांग्लादेश में किस नाम से जाना जाता है? देखिए, गंगा नदी जिसका उद्गम उत्तराखंड राज्य से होता है फ्रेंड्स, ये भारत से बहते हुए बांग्लादेश में जाती है और बांग्लादेश में गंगा को पद्मा के नाम से जाना जाता है। देखिए, दो और फैक्ट यहाँ पर याद रखिएगा कि गंगा नदी को बांग्लादेश में पद्मा कहा जाता है, ब्रह्मपुत्र को बांग्लादेश में जमुना कहा जाता है और गंगा और ब्रह्मपुत्र की जो संयुक्त धारा है बांग्लादेश में उसे मेघना के नाम से जाना जाता है। तो देखिए, तीनों पर ही अब आप कंफ्यूज मत होइएगा। गंगा नदी को बांग्लादेश में पद्मा के नाम से जाना जाता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाइए। सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित कीजिए और सूचियों में नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करते हुए सही उत्तर का चयन कीजिए। तो देखिए, यहाँ पर पहली सूची में नदियाँ दी गई है और दूसरी सूची में सहायक नदियों का उल्लेख किया गया है। आइए यहाँ पर जोड़ियाँ मिला लेते हैं। देखिए, गंगा की सहायक नदी कौन है? सोन है। मध्य प्रदेश के अमरकंटक से निकलने वाली सोन नदी गंगा की सहायक नदी है।
ए का हो जाएगा फोर। फिर गोदावरी की बात करें तो गोदावरी की सहायक नदी है मंजरा, बी का हो जाएगा थ्री, कृष्णा की सहायक नदी है भीमा, तो सी का हो जाएगा वन और यमुना की सहायक नदी है केन, तो डी का हो जाएगा टू। अब ये सीरीज देख लीजिए किस ऑप्शन में दी गई है, तो ये है ऑप्शन डी। सोन गंगा की सहायक है, मंजरा गोदावरी की सहायक है, भीमा कृष्णा की और केन यमुना नदी की सहायक नदी है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाइए। भारत की बृहत्तम नदी कौन है, मतलब सबसे बड़ी नदी कौन है? तो देखिए भारत की सबसे बड़ी नदी है फ्रेंड्स गंगा। 2525 किलोमीटर लंबी गंगा नदी उत्तराखंड के गोमुख हिमानी से निकलती है। ये भारत की सबसे बड़ी नदी है गंगा। दक्षिण में बहने वाली गोदावरी नदी चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर लंबी है। कृष्णा की बात करें तो ये 1400 किलोमीटर लंबी है और महानदी की अगर बात करें तो ये लगभग 900 किलोमीटर लंबी है। याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो सबसे बड़ी नदी कौन हो गई? गंगा। दक्षिण भारत की नदियों में सबसे लंबी नदी कौन सी है? दक्षिण भारत में देखिए इन चार नदियों में सबसे लंबी नदी गोदावरी है। अभी हमने बात की थी, इसकी लंबाई चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर है। कृष्णा की बात करें 1400 किलोमीटर, कावेरी नदी 805 किलोमीटर है और नर्मदा नदी 1312 किलोमीटर लंबी है। तो गोदावरी दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी है। निम्नलिखित में से कौन सी नदी अमरकंटक के पठार से निकलती है? याद कीजिए हमने पहले भी डिस्कस किया था, इन चार नदियों में मध्य प्रदेश की सोन नदी अमरकंटक के पठार से निकलती है, सोन नदी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, गंगा एवं ब्रह्मपुत्र की संयुक्त जलधारा किस नाम से जानी जाती है? तो गंगा और ब्रह्मपुत्र दोनों ही नदियां देखिए बांग्लादेश में जाकर मिलती है और बांग्लादेश में इनकी जो संयुक्त धारा है फ्रेंड्स वो मेघना के नाम से जानी जाती है। तो गंगा और ब्रह्मपुत्र की संयुक्त जलधारा को बांग्लादेश में मेघना के नाम से जाना जाता है। सुंदरवन का डेल्टा कौन सी नदी बनाती है? तो देखिए भारत के पश्चिम बंगाल राज्य में और बांग्लादेश में स्थित सुंदरवन का डेल्टा गंगा और ब्रह्मपुत्र नदियों के द्वारा बनाया जाता है। इसे गंगा ब्रह्मपुत्र के डेल्टा के नाम से भी जाना जाता है। ये विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा है। तो गंगा और ब्रह्मपुत्र नदी सुंदरवन के डेल्टा का निर्माण करती है, जो कि भारत के पश्चिम बंगाल और बांग्लादेश में फैला हुआ है। निम्नलिखित में से कौन सी नदी का उद्गम भारत में नहीं है? तो देखिए कावेरी कर्नाटक राज्य से निकलती है, नर्मदा का उद्गम एमपी से होता है, किंतु अगर ब्रह्मपुत्र की बात करें फ्रेंड्स तो ये तिब्बत में चीन के क्षेत्र से निकलती है। तिब्बत में कैलाश मानसरोवर जो कि ब्रह्मपुत्र का उद्गम स्थान है फ्रेंड्स, वर्तमान में चीन में है। तो ब्रह्मपुत्र एक ऐसी नदी है जिसका उद्गम भारत से नहीं होता।
इसके बाद देखिए रावी की अगर हम बात करें तो ये हिमाचल प्रदेश क्षेत्र में हिमालय पर्वतमाला से निकलती है। तो ब्रह्मपुत्र एक ऐसी नदी है जिसका उद्गम भारत से नहीं होता। गंगा और ब्रह्मपुत्र नदियों का उद्गम स्थान क्रमशः स्थित है। तो देखिए गंगा, गंगा का उद्गम होता है उत्तराखंड राज्य से और ब्रह्मपुत्र का उद्गम होता है तिब्बत में कैलाश मानसरोवर से। तो उत्तराखंड और तिब्बत क्रमशः गंगा और ब्रह्मपुत्र नदियों का उद्गम स्थल है। लूनी नदी के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक सही नहीं है? देखिए लूनी नदी राजस्थान के क्षेत्र से निकलकर दक्षिण की ओर बहती है और गुजरात के कच्छ के रण में विलुप्त हो जाती है। ओके, तो देखिए कैजुअल सा मैंने आपको एक डेटा बता दिया है, एक एनालिसिस बता दिया है। अब हम इसके चार ऑप्शन को देख लेते हैं और देख लेते हैं इनमें से कौन सा सही है। तो पहला देखिए, यह बहकर खंबात की खाड़ी में जाकर मिलती है। तो ये बिल्कुल गलत है, क्योंकि मैंने आपको अभी बताया कि ये गुजरात में कच्छ के रण में जाकर विलुप्त हो जाती है। यह बहकर कच्छ की खाड़ी में जा मिलती है, ये भी गलत है। यह पाकिस्तान में बहते हुए सिंधु की एक सहायक नदी में विलीन हो जाती है, बिल्कुल गलत। यह कच्छ की रण की दलदली भूमि में लुप्त हो जाती है। तो ये ऑप्शन बिल्कुल सही है लूनी नदी के संदर्भ में। राजस्थान क्षेत्र से निकलने वाली लूनी नदी गुजरात में कच्छ की रण की दलदली भूमि में विलुप्त हो जाती है। तिब्बत में मानसरोवर झील के पास किस नदी का उद्गम स्रोत स्थित है? तो देखिए तिब्बत के मानसरोवर झील के निकट से सिंधु, सतलज और ब्रह्मपुत्र तीनों ही नदियों का उद्गम होता है और ये अलग-अलग रास्ते से बाद में भारत में इंटर होती है। तो इनमें से सभी यहाँ पर ऑप्शन सही हो जाएगा। इन तीनों ही नदियों का उद्गम मानसरोवर झील के निकट से है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्न में से किस नदी को बिहार का शोक कहा जाता है? बिहार की शोक कहलाने वाली नदी कोसी नदी है। कोसी नदी की अगर हम बात करें तो ये नेपाल हिमालय से निकलकर भारत के बिहार राज्य में प्रवेश करती है और सबसे अधिक मार्ग परिवर्तित करने के कारण बिहार में इस नदी में सबसे ज्यादा बाढ़ आती है, इसीलिए इस नदी को बिहार की शोक कहा जाता है, कोसी नदी को। तिब्बत में बहने वाली नदी सांगपो निम्नलिखित में से किससे होकर भारत में प्रवेश करती है? तो देखिए एक्चुअल में सांगपो नदी ही ब्रह्मपुत्र नदी है फ्रेंड्स, जिसका उद्गम तिब्बत में कैलाश मानसरोवर से होता है और ये बहते हुए भारत के अरुणाचल प्रदेश राज्य से भारत में प्रवेश करती है। तो सांगपो नदी अरुणाचल प्रदेश राज्य से भारत में इंटर होती है और आगे चलकर इसे ब्रह्मपुत्र नदी का नाम मिलता है। विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप माजुली का निर्माण करने वाली नदी है। देखिए ये क्वेश्चन ऐसे भी पूछा जा सकता है कि माजुली नदी द्वीप जो कि विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप है, किस नदी पर स्थित है? तो फ्रेंड्स देखिए ये असम में ब्रह्मपुत्र नदी पर स्थित है। ब्रह्मपुत्र नदी पर असम में विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप माजुली स्थित है। किस नदी पर? ब्रह्मपुत्र पर।
निम्नलिखित में से कौन सी नदी दक्षिण से उत्तर की ओर प्रवाहित होती है? देखिए, गोदावरी महाराष्ट्र से निकलती है और पूर्व दिशा की ओर बहती है। कावेरी कर्नाटक से निकल के पूर्व दिशा में बहती है। इसके बाद कृष्णा नदी की अगर हम बात करें तो ये पश्चिमी घाट पर महाराष्ट्र में देखिए महाबलेश्वर क्षेत्र से निकलती है और पूर्व दिशा की ओर बहती है। बेतवा मध्य प्रदेश के रायसेन से निकलती है और उत्तर दिशा की ओर बहती है और एमपी के बाद यूपी जाती है और यूपी में यमुना नदी से मिल जाती है। तो इन चारों में बेतवा एक ऐसी नदी है फ्रेंड्स जो कि दक्षिण से उत्तर की ओर प्रवाहित होती है। दो प्रमुख नदियां कौन सी है जो अमरकंटक पठार से निकलती है तथा अलग-अलग दिशाओं में बहती है? तो देखिए ऐसी दो नदियां हैं फ्रेंड्स, नर्मदा और सोन नदी। नर्मदा अमरकंटक के पठार से निकलती है और पश्चिम दिशा की ओर बहती है। वहीं सोन की बात करें तो यह उत्तर पूर्व दिशा की ओर बहती है। दोनों नदियां एक ही स्थान से निकलकर अलग-अलग दिशाओं में बहती है, नर्मदा और सोन। किस नदी की सहायक नदी हगरी नदी है? तो देखिए फ्रेंड्स, हगरी नदी तुंगभद्रा नदी की सहायक नदी है। तुंगभद्रा से देखिए इतिहास में भी एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि विजयनगर साम्राज्य की कैपिटल हम्पी किस नदी के तट पर है? तो ये कर्नाटक में तुंगभद्रा नदी के तट पर है। हगरी नदी तुंगभद्रा नदी की सहायक नदी है। ओके, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाइए। निम्नलिखित में से किस नदी को उड़ीसा की शोक कहा जाता है? तो देखिए पहले हमने बिहार की शोक को पढ़ा था फ्रेंड्स, हमको पता चला कि कोसी बिहार की शोक है। ओडिशा की शोक की बात करें तो ये है महानदी। महानदी का उद्गम छत्तीसगढ़ में मैकाल श्रेणी से होता है, जो कि सतपुड़ा पर्वतमाला का पूर्वी क्षेत्र है। तो छत्तीसगढ़ से निकलकर महानदी पूर्व की ओर बहती है और ओडिशा राज्य में इंटर होती है। ओडिशा में बहुत ज़्यादा बाढ़ इस नदी में आती है, इसीलिए इसे ओडिशा की शोक कहा जाता है। महानदी। निम्नलिखित में से नदियों की लंबाई का सही अवरोही क्रम कौन सा है? अवरोही क्रम का मतलब है फ्रेंड्स घटता हुआ क्रम। तो देखिए सबसे बड़ी नदी से शुरू करते हैं। तो इन चारों में से देखिए सबसे बड़ी नदी है ब्रह्मपुत्र। तो पहले नंबर पर तो ब्रह्मपुत्र आ जाएगी फ्रेंड्स, है ना, बी लिख लेते हैं हम, ब्रह्मपुत्र। लगभग 2900 किलोमीटर का बहाव क्षेत्र तो इसका इंडिया में ही है, है ना। दूसरे नंबर पर आती है फ्रेंड्स गंगा, जो कि भारत की सबसे बड़ी नदी है, जी लिख लेते हैं, 2525 किलोमीटर लंबी है। तीसरे नंबर पर आती है गोदावरी, 1465 किलोमीटर, और चौथे नंबर पर आती है नर्मदा, 1312 किलोमीटर। तो यही हमारा अवरोही क्रम सही होगा। निम्नलिखित में से कौन सी नदी एस्चुरी का निर्माण करती है? तो देखिए पश्चिम की ओर बहने वाली नर्मदा नदी खंबात की खाड़ी में जाकर गिरती है और एस्चुरी का निर्माण करती है। यहाँ पर देखिए एक ताप्ती नदी को भी याद रखिएगा, एमपी, महाराष्ट्र और गुजरात में बहने वाली ताप्ती नदी भी एस्चुरी का निर्माण करने वाली नदी है। यहाँ पर ऑप्शन में नर्मदा दिया गया है तो आंसर बी हो जाएगा।
नर्मदा और ताप्ती दो ऐसी नदियां हैं जो कि एस्चुरी का निर्माण करती है। इसके बाद देखिए एक बार फिर से यहाँ पर हमें जोड़ी मिलाने के लिए कहा गया है। तो आइए देख लेते हैं नदियां और उसकी सहायक नदियां। तो देखिए कृष्णा की सहायक नदियां हम पहले पढ़ चुके थे, कौन सी है? भीमा नदी। तो ए का तो हो जाएगा फोर। ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी की अगर हम बात करें तो ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी है तिस्ता। बी का हो जाएगा थ्री। गोदावरी की सहायक है इंद्रावती नदी। सी का हो जाएगा टू और यमुना की सहायक नदी है चंबल नदी। तो डी का हो जाएगा वन। ये जो सीरीज है फ्रेंड्स ऑप्शन ए में दी गई है। तो यहाँ पर हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। भीमा कृष्णा की, तिस्ता ब्रह्मपुत्र की, इंद्रावती गोदावरी की और चंबल यमुना नदी की सहायक नदी है। भारत की लवण नदी के नाम से जानी जाती है। लवण नदी मतलब फ्रेंड्स जिसमें लवणता बहुत ज़्यादा है, मतलब नमक की मात्रा ज़्यादा है। तो ऐसी नदी है फ्रेंड्स लूनी नदी। राजस्थान से निकलने वाली लूनी नदी जो कि दक्षिण दिशा की ओर बहती है और गुजरात के कच्छ के रण में विलुप्त हो जाती है। यह भारत की एक लवण नदी के नाम से जानी जाती है। आंसर बी हो जाएगा। उत्तर प्रदेश एवं मध्य प्रदेश राज्यों में संयुक्त राजघाट नदी घाटी परियोजना लागू की गई है। तो किस नदी पर है ये पूछा गया है? तो राजघाट परियोजना जो कि देखिए नॉर्मली उत्तर प्रदेश राज्य में स्थित है फ्रेंड्स, लेकिन ये मध्य प्रदेश से निकलने वाली बेतवा नदी पर स्थित है। बेतवा नदी एमपी से निकलती है और बहते हुए उत्तर प्रदेश राज्य में इंटर होती है। उत्तर प्रदेश में बेतवा नदी पर राजघाट नदी घाटी परियोजना है, जिसे देखिए वहां पर माता टीला या फिर रानी लक्ष्मीबाई के नाम से भी जाना जाता है। तो किस नदी पर है? बेतवा पर। तवा नदी किसकी सहायक नदी है? मध्य प्रदेश में बहने वाली तवा नदी नर्मदा नदी की सहायक नदी है। तवा नदी के तट पर ही देखिए मध्य प्रदेश का पचमढ़ी स्थित है। याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट फैक्ट है। तो तवा नदी नर्मदा की सहायक नदी है। इसके बाद देखिए निम्न नदियों में सबसे अधिक नदी पथ परिवर्तन किया है। मतलब देखिए यहाँ पर इनडायरेक्टली पूछा गया है कि मार्ग परिवर्तित करने वाली नदी कौन सी है। तो याद कीजिए हमने पहले डिस्कस किया था, ये है कोसी नदी, जिसमें देखिए मार्ग परिवर्तन के कारण बिहार में बहुत बाढ़ आती है, इसीलिए इसे बिहार की शोक भी कहा जाता है। भारत में कोसी नदी सबसे ज्यादा मार्ग परिवर्तित करने वाली नदी है। प्रायद्वीपीय भारत की निम्न नदियों में से कौन शेष तीन से विशिष्ट रूप से भिन्न है? तो इसी नदी जो चारों में सबसे ज्यादा भिन्न है फ्रेंड्स, ये है नर्मदा, क्योंकि ये पश्चिम दिशा की ओर बहने वाली नदी है। इसके अलावा बाकी की जो तीन नदियां हैं वो पूर्व दिशा की ओर बहती है। तो नर्मदा इन चारों में सबसे भिन्न नदी है।
निम्नलिखित में से कौन सी नदी बंगाल का शोक कहलाती है? बंगाल का शोक कहलाती है फ्रेंड्स दामोदर नदी। झारखंड में छोटा नागपुर के पठार से निकलने वाली दामोदर नदी पश्चिम बंगाल में देखिए बाढ़ के लिए जिम्मेदार है, इसीलिए इसे बंगाल की शोक कहा जाता है। दामोदर। कौन सी नदी कपिलधारा जलप्रपात का निर्माण करती है? तो देखिए मध्य प्रदेश में बहने वाली नर्मदा नदी पर अमरकंटक में कपिलधारा जलप्रपात स्थित है। इसके अलावा देखिए जबलपुर में एक और जलप्रपात नर्मदा का काफी फेमस है, जिसे भेड़ाघाट या धुआंधार जलप्रपात के नाम से जाना जाता है। तो इसे भी याद रखिएगा, ये दोनों ही जलप्रपात नर्मदा पर काफी फेमस है और एग्जाम में काफी पूछे जाते हैं। तो कपिलधारा और धुआंधार जलप्रपात दोनों ही नर्मदा नदी पर मध्य प्रदेश में स्थित है। कावेरी नदी का उद्गम स्थल है। कावेरी नदी कर्नाटक में ब्रह्मगिरी की पहाड़ियों से निकलती है और पूर्व की ओर बहते हुए तमिलनाडु के बाद हिंद महासागर में जाकर गिरती है। तो उद्गम कहाँ से है? ब्रह्मगिरी की पहाड़ियों से। बेनगंगा किसकी सहायक नदी है? तो देखिए मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र में बहने वाली बेनगंगा गोदावरी नदी की सहायक नदी है। मध्य प्रदेश में देखिए सिवनी जिले में पारसवाड़ के पठार से इस नदी का उद्गम होता है और ये दक्षिण दिशा की ओर बहती है और दक्षिण में महाराष्ट्र में जाकर गोदावरी नदी से मिलती है। कौन सी है ये? बेनगंगा। निम्नलिखित में से कौन सी नदी भ्रंश घाटी में होकर बहती है? तो देखिए मध्य प्रदेश में बहने वाली नर्मदा नदी रिफ्ट वैली या भ्रंश घाटी में बहने वाली नदी है। Answer B. Shipra नदी निम्नलिखित में से किसकी सहायक नदी है? शिप्रा नदी, जिसके तट पर उज्जैन में देखिए कुंभ का मेला आयोजित किया जाता है, चंबल की सहायक नदी है। तो शिप्रा नदी मध्य प्रदेश में चंबल की एक सहायक नदी है। इसी नदी के तट पर उज्जैन महाकालेश्वर ज्योतिर्लिंग स्थित है। गोदावरी नदी का उद्गम स्थल है। गोदावरी नदी महाराष्ट्र में त्र्यंबकेश्वर की पहाड़ियों से निकलती है, जो कि त्र्यंबक गांव में स्थित है। तो महाराष्ट्र में त्र्यंबकेश्वर की पहाड़ियों से गोदावरी नदी का उद्गम होता है। इस नदी के तट पर देखिए नासिक स्थित है, जहां पर महाराष्ट्र में कुंभ का मेला आयोजित किया जाता है। ओके, इसके बाद सबसे लास्ट क्वेश्चन पर आ जाते हैं। लास्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। तो देखिए यहाँ पर बताना है कि इनमें से कौन कौन से सुमेलित है। तो आइए देख लेते हैं। चंबल नर्मदा नदी की सहायक नदी है क्या? बिल्कुल गलत, ये यमुना की सहायक है। सोन की बात करें तो ये गंगा की सहायक है, न कि यमुना की, तो ये भी गलत हो जाएगा। और मानस की बात करें तो मानस नदी ब्रह्मपुत्र नदी की सहायक नदी है। तो यहाँ पर थ्री ऑप्शन सही है।
तो केवल थ्री यहाँ पर सही है, आंसर डी। क्लियर? तो देखिए कैजुअली मैंने आपको नदियों से रिलेटेड सभी क्वेश्चन यहाँ पर बता दिए हैं। आगे चलकर देखिए हम अपवाह तंत्र को बहुत ही डिटेल में डिस्कस करेंगे। वहां पर हम पर्टिकुलर उत्तर भारत और दक्षिण भारत की नदियों को अलग-अलग क्रम में डिस्कस करेंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए। आपसे फिर मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में, बने रहिए हमारे साथ। जय हिंद।